Welcome to DP Sir English classes. Dear students, आज मैं आप लोग को क्लास ट्वेल्थ यूपी बोर्ड की सेवन्थ पोएम को एक्सप्लेन करूंगा, जिसका टाइटल है from the passing of arthur, जिसका तात्पर्य होता है आर्थर के गमन से। पासिंग का मतलब गमन, चले जाना। जिसको कंपोज किया है alfred lord tennyson 1809 to 1892। चूँकि alfred lord tennyson Victorian age के लीडिंग पोएट थे और उन्होंने एक लॉन्गर पोएम लिखी थी जिसका टाइटल था मॉर्ट डी आर्थर, जिसके 12 खंड थे, जिसमें से पहले खंड का नाम था द कमिंग ऑफ आर्थर और लास्ट जो बुक थी, 12वीं जो बुक थी, उस, उसका नाम था from the passing of arthur. यानी कि पहली बुक का नाम था राजा के आगमन से, द कमिंग ऑफ आर्थर, और 12वीं बुक का नाम था from the passing of arthur, अर्थात कि राजा के गमन से, यानी कि चले जाने से। तो यहाँ पर जो किंग आर्थर रहता है वह एक राउंड टेबल बनाता है। अच्छे और वीर सैनिकों की एक टुकड़ी, एक दल रहता है। उस टुकड़ी का नाम रहता है राउंड टेबल। उसमें अच्छे अच्छे सूरवीर पराक्रमी योद्धा थे और उस राउंड टेबल जो सेना की टुकड़ी थी उसका जो कमांडर इन चीफ था उसका नाम था बेडेवियर। तो बेडेवियर बहुत ही ज़्यादा क्लोज था राजा आर्थर का, बहुत मानता था, बहुत सेवा करता था। वह भी एक काफ़ी वीर पुरुष था, बहुत ही साहसी था। तो आर्थर ने उसको ही कमांडर इन चीफ बना दिया था। किसका? राउंड टेबल का। राउंड टेबल एक सेना की टुकड़ी थी राजा आर्थर के दरबार की। तो लास्ट में क्या होता है कि राउंड टेबल का विघटन हो जाता है, राउंड टेबल समाप्त हो जाता है, शत्रुओं का आक्रमण हो जाता है, राजा आर्थर बहुत बुरी तरीके से घायल हो जाता है, सब कुछ उसका छिन जाता है। तो जो बेडेवियर रहता है राजा आर्थर के तीनों रानियों को ले आता है और वह चाहता है कि राजा आर्थर की मृत्यु न हो, वो जिंदा बने रहें। इसलिए वह राजा आर्थर से कहता है कि आप तीनों रानियों के साथ इस छोटी सी नाव में बैठ करके आईलैंड ऑफ एवेलियन चले जाइए और वहाँ पर आपकी रिकवरी हो जाएगी, आप फिर से रिकवर हो जाएंगे। तो इस तरीके से सब कुछ विघटन हो जाने के बाद, सब कुछ चले जाने के पश्चात बेडिवियर चाहता है कि जो, जो राजा उसके आर्थर हैं वह अपनी तीनों रानियों के साथ चले जाएं। क्योंकि राजा के पास एक जो तलवार थी एक्सकैलिबर, वह भी उनके हाथ से चली जाती है, जिस वजह से राजा की पराजय होती है। तो यहाँ पर कॉन्टेक्स्ट क्या बनता है कि जो राजा आर्थर है वह अपनी तीनों रानियों के साथ एक छोटी सी नाव में बैठा हुआ है और शीघ्र ही वहाँ से पलायन करने वाला है, जाने वाला है। लेकिन जाने से पहले वह बेडिवियर को कुछ उपदेश देता है, क्योंकि बेडिवियर जो है नदी के किनारे खड़ा हुआ है, जो कि बहुत ही ज़्यादा चहेता था राजा आर्थर का। काफ़ी दुखी भी है बेडिवियर कि अब राजा आर्थर उससे दूर हो रहे हैं, पता नहीं वह अब दोबारा उनके चेहरा को देख पाएगा कि नहीं, दोबारा उनसे मिल पाएगा कि नहीं। तमाम बातें सोच करके बेडिवियर बहुत ही दुखी है, परेशान है। तो राजा आर्थर एक छोटी सी नाव में बैठे हुए हैं अपने तीनों रानियों के साथ और जाने की तैयारी में हैं आइलैंड ऑफ एवेलियन। लेकिन जाने से पहले राजा आर्थर बेडिवियर को कुछ उपदेश देते हैं। क्या उपदेश देते हैं, यही इस पोयम में alfred lord tennyson ने मेंशन किया है। तो बहुत ही अच्छे तरीके से यह एक्सप्लेनेशन समझिए आप लोग। यहाँ से आपका स्टार्ट होती है पोयम। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो the King Arthur is sitting in a small boat with his three queens, while Bedivere is standing by the side of the river in order to listen the discourses and preaches given by the King Arthur. तो क्या यहाँ पर प्रीचिंग दे रहे हैं आर्थर, यह ध्यान से समझिएगा। And slowly answered Arthur from the bark. Bark का मतलब हुआ छोटी नाव, स्मॉल बोट। तो यहाँ पर राजा आर्थर एक छोटी सी नाव में बैठे हुए हैं अपने तीनों रानियों के साथ, विथ हिज थ्री क्वींस। तो अपने छोटे से छोटी सी नाव में बैठे हुए राजा आर्थर धीरे से उत्तर देते हैं। किसको देते हैं? बेडिवियर को, जो नदी किनारे खड़ा हुआ है शांत मुद्रा में।
तो and slowly answered Arthur from the barge, यानी कि छोटी सी नाव में बैठे हुए राजा आर्थर धीरे थे, स्लोली का मतलब धीरे से, आंसर्ड उत्तर देते हैं किसको, बेडेवियर को। क्या? The old order change yielding place to new का मतलब कि पुराने परंपराएँ, पुराने रीति रिवाज, पुराने नियम कानून बदल जाते हैं और नई परंपराएँ, नए नियम कानून उनका स्थान ले लेते हैं। तो यहाँ पर राजा आर्थर बेडिवियर को यह बताता है कि द ओल्ड ऑर्डर, ऑर्डर का मतलब हुआ परंपराएँ, नियम कानून, रीति रिवाज, चेंज माने बदल जाते हैं, यील्डिंग का मतलब, यील्डिंग प्लेस का मतलब स्थान ले लेना, टू न्यू का मतलब नए नए, अर्थात कि द ओल्ड ऑर्डर चेंज, पुरानी परंपराएँ, नियम कानून, रीति रिवाज बदल जाते हैं और नई परंपराएँ, नई रीति रिवाज, नए नियम कानून उनका स्थान ले लेते हैं। क्योंकि परिवर्तन ही प्रकृति का नियम है, change is the law of nature. यही बात आर्थर बेडिवियर को बताना चाहता है। फिर अगला है and God fulfils himself in many ways, अर्थात कि और ईश्वर अपनी इच्छानुसार, अपनी स्वयं के इच्छा के अनुसार विभिन्न विधियों से हर एक कार्य को संपन्न कराता है। तो कहने का अर्थ हुआ कि and God fulfils, and God fulfils himself in many ways, और ईश्वर अपनी इच्छानुसार यानी कि स्वयं से अपनी इच्छा को विभिन्न विधियों से पूरा करता है, क्योंकि वही सबका मालिक है। तो यहाँ पर आर्थर कहता है कि ईश्वर अपनी इच्छा को बहुत सी विधियों से संपन्न कराता है, पूरा करता है। मेनी वेज का मतलब विभिन्न विधियों से। आशा है आपको यह तीन लाइन समझ में आ गई होगी। अब हम बढ़ते हैं अगले लाइन की तरफ। तो अगली लाइन है lest one good custom should corrupt the world. Lest one good custom should corrupt the world का मतलब कि कहीं ऐसा न हो कि एक अच्छी सी प्रथा संपूर्ण संसार को भ्रष्ट कर दे, बर्बाद कर दे। लेस्ट का तात्पर्य हुआ कहीं ऐसा न हो कि, कहीं ऐसा न हो कि एक अच्छी सी प्रथा गुड कस्टम का मतलब अच्छी प्रथा। कहीं ऐसा ना हो कि एक अच्छी प्रथा संपूर्ण संसार को, द वर्ल्ड, करप्ट, करप्ट माने क्या होता है? नष्ट कर देना, भ्रष्ट कर देना। तो कहीं ऐसा ना हो कि एक अच्छी प्रथा संपूर्ण संसार को भ्रष्ट कर दे। अगला है कंफर्ट दाई सेल्फ। आर्थर कह रहा है कि तुम अपने अंदर धैर्य रखो। कंफर्ट का मतलब क्या होता है? धैर्य रखना। कि तुम अपने अंदर धैर्य रखो। What comfort is in me, जो धैर्य को मैंने अपने अंदर धारण किया है। अर्थात कि तुम अपने अंदर धैर्य रखो, जो धैर्य मैंने अपने अंदर धारण किया हुआ है। फिर है I have lived my life, मैंने तो अपना जीवन गुजार लिया। तो I have lived my life and that which I have done, कि मैंने तो अपना जीवन जी लिया। And that which I have done, और जो कुछ भी कृत्य, जो कुछ भी कार्य मैंने किया, may he within himself make pure, उन मेरे द्वारा किए गए कार्यों को ईश्वर पवित्र और शाश्वत बनाए। ही का मतलब यहाँ पर हुआ ईश्वर, और प्योर का मतलब हुआ शुद्ध या पवित्र बनाना। तो यहाँ पर आर्थर कहने का मतलब हुआ कि कंफर्ट दाई सेल्फ, कि तुम अपने अंदर धैर्य रखो। What comfort is in me, जो कंफर्ट मेरे अंदर है, जो धैर्य मेरे अंदर है, अर्थात कि मैं तुम्हें क्या धैर्य दे सकता हूँ। तुम अपने अंदर धैर्य रखो, जो धैर्य मेरे अंदर है, अर्थात कि मैं तुम्हें धैर्य क्या दे सकता हूँ। आगे है I have lived my life, मैंने तो अपना जीवन गुजार लिया। And that which I have done, और जो कुछ भी कार्य मैंने आरंभ से लेकर के अब तक किया, जो कुछ भी कृत्य मैंने शुरू से लेकर के अंत तक किया, may he within himself make pure, कि उन मेरे द्वारा किए गए संपूर्ण कृत्यों को ईश्वर शुद्ध बनाए, पवित्र बनाए। ही यहाँ पर कौन हुआ? ईश्वर। आगे है बट दाव, परंतु तुम, दाव का मतलब क्या हुआ? तू या तुम। But thou if thou shouldst never see my face again, कि यदि तुम मेरे चेहरे को दोबारा न देख सको, यदि तुम मेरे चेहरे को दोबारा न देख सको, अर्थात कि यदि राजा की मृत्यु हो जाती है, दोबारा राजा उसे नहीं मिल पाता है, तो प्रे फॉर माई सोल, कि मेरी आत्मा के लिए तुम ईश्वर से प्रार्थना करना। प्रे माने प्रार्थना, सोल माने आत्मा, कि तुम मेरे आत्मा के लिए, मेरे आत्मा की शांति के लिए ईश्वर से क्या करना, प्रार्थना करना, आत्मा की शांति के लिए। आगे है, more things are wrought by prayer than this world dreams of. कहने का मतलब हुआ कि इस संसार में बहुत सी चीज़ें प्रार्थना के माध्यम से पूर्ण की जा सकती हैं। रॉट का मतलब हुआ पूरा करना, मोर थिंग्स का मतलब क्या हुआ, बहुत सी चीज़ें। तो, तो कवि कहने का मतलब हुआ कि more things are wrought by prayer, कि बहुत सी चीज़ें प्रार्थना के माध्यम से पूर्ण की जा सकती हैं। Then this world dreams of, जिसके बारे में यह संसार स्वप्न भी, स्वप्न में भी नहीं सोच सकता। यानी कि ऐसे ऐसे कार्य प्रार्थना के माध्यम से पूर्ण किए जा सकते हैं, अपेक्षा यानी कि जिसके बारे में यह संसार स्वप्न में भी कल्पना नहीं कर सकता। यानी कि जिन चीज़ों का पूरा होना आदमी, इंसान, यह संसार स्वप्न में भी नहीं सोच सकता, ऐसे कार्य प्रार्थना के माध्यम से पूर्ण किए जा सकते हैं, ऐसा आर्थर बेडिवियर को बता रहा है कि बहुत सी चीज़ें प्रार्थना के माध्यम से पूर्ण हो सकती हैं जिसका यह संसार स्वप्न में भी नहीं सोच सकता या उसका स्वप्न भी नहीं देख सकता। फिर वेयरफॉर, इसलिए, वेयरफॉर का मतलब इसलिए, देयरफॉर लेट दाई वॉइस, कि तुम्हारी आवाज़ rise like a fountain for me night and day, इसलिए तुम्हारी आवाज़ मेरे लिए एक फव्वारे की भांति रात्रि और दिन उठता रहना चाहिए। राइज का मतलब उठना, फाउंटेन का मतलब फव्वारा, फव्वारा से ऊपर की तरफ उठता रहता है, वैसे ही बेडिवियर की आवाज़ उठती रहनी चाहिए दिनों रात्रि ऊपर की तरफ ईश्वर से प्रार्थना करने के लिए। किसके लिए? राजा आर्थर के लिए, राजा आर्थर की आत्मा की शांति के लिए। यानी कि बेडिवियर ईश्वर से निरंतर प्रार्थना करता रहे, किसके लिए? राजा आर्थर के लिए। तो वहीं पर यहाँ पर राजा आर्थर कह रहा है कि let thy voice rise like a fountain for me night and day, कि तुम्हारी आवाज़ मेरे लिए रात्रि और दिन एक फव्वारे की भांति उठती रहनी चाहिए। फिर है for what are man better than sheep और गोट्स। यहाँ पे कह रहा है आर्थर कि for what are man better than sheep और goats that nourish a blind life within the brain, if knowing God <clears throat> they lift not hands of prayer both for themselves and those who call them friend. तो यहाँ पर आर्थर कह रहा है कि वे लोग भेड़ों और बकरियों से ज़्यादा अच्छे नहीं होते, कि बहुत से ऐसे भी लोग होते हैं जो भेड़ों और बकरियों से ज़्यादा अच्छे नहीं होते हैं। शीप माने भेड़, गोट्स माने बकरियां। तो कुछ वर्ग के लोगों को राजा आर्थर कह रहा है कि वे लोग भेड़ों और बकरियों से ज़्यादा अच्छे नहीं होते हैं। That nourish a blind life within the brain, जो अपने ही मस्तिष्क के अंतःकरण के अंदर एक अंधकार में जीवन को यापन करते हैं। नरिश का मतलब होता है बिताना, ब्लाइंड लाइफ का मतलब अंधकार में जीवन, और विद इन द ब्रेन का मतलब कि अपने ही मस्तिष्क के अंतःकरण के अंदर। तो वे लोग भेड़ों और बकरियों से ज़्यादा अच्छे नहीं होते जो अपने ही मस्तिष्क के अंतःकरण के अंदर एक अंधकार में जीवन को बिताते हैं, यानी कि वे उदासीन होते हैं, अंधकारमय जीवन जीते हैं ऐसे लोग। फिर है इफ नोविंग गॉड, यद्यपि वे ईश्वर के अस्तित्व के बारे में जानते हैं, यद्यपि ऐसे मनुष्य ईश्वर के बारे में जानते हैं, फिर भी they lift not hands of prayer, फिर भी वे अपने प्रार्थना के हाथों को ऊपर नहीं उठाते, यानी कि फिर भी वे ईश्वर से प्रार्थना नहीं करते। ईश्वर को जानते तो हैं, उनके अस्तित्व के बारे में भी जानते हैं, लेकिन ईश्वर से प्रार्थना नहीं करते, अपने हाथों को उठा करके ईश्वर से प्रार्थना नहीं करते। किसके लिए? बोथ फॉर देमसेल्फ, एक तो स्वयं के लिए, and those who call them friends, और उन लोगों के लिए भी जिनको वो मित्र के नाम से पुकारते हैं। यानी कि ऐसे लोग जो एक अंधकार में जीवन जीते हैं, वे ईश्वर को जानते हैं लेकिन फिर भी नास्तिकता का जीवन जीते हैं, अपने प्रार्थना के हाथों को ऊपर नहीं उठाते हैं। दोनों के लिए, यानी अपने स्वयं के लिए और उन लोगों के लिए जिनको मित्र के नाम से पुकारते हैं। फिर है for so the whole round earth is every way bound by gold chains about the feet of God, but now farewell.
तो यहाँ पर आर्थर कहता है कि for so the whole world, तो for so the whole round earth is every way, क्योंकि यह संपूर्ण वसुंधरा, संपूर्ण धरा, संपूर्ण पृथ्वी हर ढंग से, यह संपूर्ण पृथ्वी हर ढंग से सोने की श्रृंखलाओं से ईश्वर के पैरों से बंधी हुई है। बाउंड का मतलब बंधी हुई है, फीट माने पैर, गॉड माने ईश्वर। होल राउंड अर्थ की यह संपूर्ण, संपूर्ण गोल पृथ्वी, यह संपूर्ण गोल धरा जिस पर हम धरे हुए हैं। तो for so the whole round earth is every way bound by gold chains about the feet of God, कि यह संपूर्ण धरा हर ढंग से सोने की श्रृंखलाओं से ईश्वर के पैरों से बंधी हुई है, जकड़ी हुई है, अर्थात कि एक भी पत्ता बिना ईश्वर की आज्ञा के नहीं डोलता। कोई भी कार्य यदि संपन्न होता है यह संपूर्ण ब्रह्मांड में, संपूर्ण पृथ्वी में, तो वह ईश्वर की एक आज्ञा से होता है। उसकी एक आज्ञा से सारे कार्य संपन्न होते हैं। तो यह संपूर्ण पृथ्वी हर ढंग से सोने की श्रृंखलाओं से, गोल्ड चेन का मतलब सोने की श्रृंखलाएं, सोने की श्रृंखलाओं से ईश्वर के पैरों से बंधी हुई है, अर्थात कि ईश्वर की आज्ञा के अनुसार ही सारे कार्य घटित होते हैं। फिर है बट नाउ फेयरवेल, लेकिन अब तो मुझे विदा करो। फेयरवेल का मतलब क्या होता है? विदा लेना, अलविदा कहना। नाउ माने अब, बट माने परंतु। तो अब यहाँ पे राजा आर्थर को विलंब होने लगता है। वह छोटी सी नाव में अपने तीनों रानियों के साथ बैठा हुआ है। तो अब बेडियोर्स कहता है कि अब मैंने तुम्हें इतना प्रवचन दे लिया, इतना प्रीचिंग दे दिया, अब तुम मुझे अलविदा करो। तो यहीं से वह राजा आर्थर चला जाता है। By alfred lord tennyson. तो यहीं से आपकी यह पोयम समाप्त होती है। फिर भी कहीं कोई किसी लाइन में कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर पूछ लीजिएगा। और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं DP Sir English Classes को, तो यूट्यूब में जाकर के इसे अवश्य ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.